नमस्कार, देश टीवी के खास कार्यक्रम खास बात में आपका बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वीना और इस बार के खास बात में हमारे साथ मौजूद हैं छॉलीवुड के जाने माने कलाकार राजेश सेहजवानी जी। राजेश जी, बहुत स्वागत है आपका देश टीवी पर।
Thank you. देश चैनल के सभी दर्शकों को मेरा सादर नमस्कार।
राजेश जी, आप एक्टिंग करते हैं, एक्टर हैं, लेकिन हम जानना चाहेंगे कि ये शुरुआत कब और कैसे हुई?
आ, वैसे तो मैं पहले से ही एक्टर था, नुक्कड़ नाटक वगैरह किए, सिंगिंग में भी मेरा बहुत रुझान था। प्रोफेशनली तो मैं नहीं कर पाया, लेकिन जब भी कोई मुझे बुलाता था प्यार से तो मैं ज़रूर फ्री में जाके गाने गाता था और काफ़ी ऑर्केस्ट्रा पार्टी वालों ने मुझे बुलाया और मैंने भी बहुत इन्जॉय किया सिंगिंग को। उसके बाद 2008 में जब रॉकी दासवानी मया बना रहे थे तो हम लोग एक साथ ही थे उस फिल्म में, लेकिन किसी वजह से फिर रॉकी दासवानी ने ही लीड किया और आगे उस पिक्चर को ले गए, जिसमें अनुज और प्रकाश काफ़ी हिट साबित हुए। वहाँ से एक इच्छा तो थी मुझे करने की, लेकिन संयोग से ऐसा समय नहीं लगा, समय नहीं हुआ कि परिस्थितियों वश कुछ ऐसा चलता गया, जीवन अपनी गति में बहता रहा। लेकिन कुछ घटनाएं ऐसी हुई कि मुझे लगा कि नहीं, सब इस ज़िंदगी में ही करना चाहिए, अपनी इच्छाओं को भी प्रायोरिटी देनी चाहिए। उसके बाद मैंने प्रकाश अवस्थी, जो कि पुराने मुझे परिचय के ही हैं, उनसे मिला, दो तीन मीटिंग हुई, तो उन्होंने मुझे एक ऑफ़र दिया कि आप मेरे साथ एज ए को प्रोड्यूसर भी काम करें और इसमें बहुत अच्छी एक भूमिका है, नेगेटिव किरदार है लेकिन दमदार है, जो कि विलन के रूप में मुझे इंट्रोड्यूस करेंगे। और प्रकाश भाई तो इतने अच्छे एक्टर हैं ही, हीरो तो वही है, स्वाभाविक है। तो मैंने कहा ठीक है, मुझे एक्सेप्ट है, मैं इस फिल्म में राजू दिलवाला अपकमिंग शायद जनवरी में इसकी रिलीज़ है, और इस फिल्म में प्रकाश भाई ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, डबल किरदार है उनका, एक तो वो डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं और एक्टर भी हैं। उसमें मैं को प्रोड्यूसर हूँ और साथ में एक विलन का रोल भी किया है मैंने।
तो राजेश जी, इस फील्ड में आने की आपने कैसे सोची और किस तरह से, जैसे कि आपने बताया कि आप सिंगिंग भी करते हैं, तो कैसे आपकी शुरुआत हुई?
सिंगिंग तो बचपन में मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है, तो संयोग से मेरी आवाज़ कॉपी हो जाती थी अमिताभ बच्चन की। तो मैंने ऐसे ही गाया घर पे, अरे मेरे अंगने में, तो घर वालों ने बोला अरे वाह, ये तो बच्चन की आवाज़ निकाल रहे हो, अब तुम्हारी तो जम रही है। तो ठीक है, एक गणेशोत्सव रखा हमने पचपड़ी नाका में, शॉप थी हमारी, वहाँ पे मैंने ये गाना गाया तो पब्लिक ने वंस मोर वंस मोर करके चिल्लाया, तो एक एप्रिसिएशन मिला मुझे कि नहीं मैं गा सकता हूँ। तो वहाँ से एक दौर चालू हुआ कि बाहर तो लोग कम, लेकिन मेरे जानने वाले जितने भी लोग शादी ब्याह या पार्टियाँ होती हैं तो वो देखते हैं कि राजू भाई आए हैं तो एक गाना भी आपको गाना ही पड़ेगा, ये उनकी शर्त रहती है। तो मैं गाता हूँ, मज़े लेता हूँ उसमें।
तो क्या हम भी सुन पाएंगे आपकी आवाज़ में?
जी। <laughs> आ, अभी मैंने एक आ, दूसरी फिल्म मेरी आई हीरो हीरालाल, उसमें मैंने एक गाना भी गाया है छत्तीसगढ़ी में, वो आप सुनेंगे बहुत जल्दी।
क्या अभी आप हमारे दर्शकों के लिए कुछ दो लाइन सुनाएंगे?
मैंने एक गाना लिखा है तो आपको सुना रहा हूँ, मैं राइटर भी हूँ।
जी।
ऐ दिल बता तूने क्या पाया दिल लगा के, तूने जा दे दी उन्हें वो चल दिए रुला के। ऐ दिल बता तूने क्या पाया दिल लगा के, तूने दे दी उन्हें वो चल दिए रुला के। ऐ दिल।
आपकी आवाज़ के साथ साथ आपका सुर ताल बहुत परफेक्ट लगा जब आपने गाना गाया।
Thank you.
Rajesh ji, ये भी जानना चाहेंगे कि आप फैमिली में आपके कोई है जिस वजह से आपको ये प्रेरणा मिली कि आप इतने क्रिएटिव हो गए?
नहीं, मैं थोड़ा बचपन से थोड़ा इंट्रोवर्ट था, अपने आप में डूबा रहता था, तो कुछ लिखता था। थोड़ा भी भावनात्मक किसी से मुझे चोट पहुंची या कुछ, तो उसके बारे में मैं बैठ के रात के एक बजे दो बजे कुछ अपनी कॉपी में लिखा करता था। तो वहाँ से मुझे क्रिएटिव गॉड गिफ्ट है समझ लो, क्रिएटिव हूँ मैं। लेकिन संयोग से मैं घर का बड़ा था तो बिजनेस में ही अपना समय ज़्यादा दे दिया। जैसे मैंने अभी लिखा था ये करीब बारह साल पहले, दाग दामन पे नहीं दिल पे लगाया है मैंने, कब्र पर ही छूटेगा मेरी वो रंज उठाया है मैंने। पहले लगता था कुफ्र है, कुफ्र मीन्स भ्रम शंका, पहले लगता था कुफ्र है पर है ये हकीकत ही, हर जख्म में गम जो दिखता है चेहरे पर मेरे, वो मेरे अपनों से ही खाया है मैंने। दाग दामन पे नहीं दिल पे लगाया है मैंने।
किस उम्र से आपने ये राइटिंग, सिंगिंग ये सारा कुछ स्टार्ट किया?
लगभग पंद्रह।
उसके बाद जब आप धीरे-धीरे बड़े हुए तो कोई फैमिली का जो प्रेशर आप बता रहे हैं कि वो था कि बिज़नेस करना है, तो जब इस फील्ड में आप आना चाह रहे थे, जब आप सिंगिंग करते थे या एक्टिंग करना चाहते थे, जब आप उसमें ज़्यादा टाइम देते थे, तो क्या फैमिली में किसी ने ऐसा आपको डिस्करेज किया कि नहीं ये मत करो?
बहुत ज़्यादा इस फील्ड में आके मुझे काम करने का टाइम ही नहीं मिला, क्योंकि छोटा था मैं, चौदह पंद्रह का, तो मेरी मम्मी एक्सपायर्ड हो गई। दो छोटे भाई थे, घर की जवाबदारी सारी किसी वजह से मेरे ऊपर थी। फादर तो जवाबदारी लेते ही नहीं थे कुछ, तो मेरे ऊपर ही जवाबदारी थी, तो उसमें बहता गया समय। शॉप, सर्विस, पहले नौकरी की मैंने, फिर दुकान डाली, ऐसा समय गया। लेकिन जब भी मुझे समय मिला, लोगों ने मुझे बोला, तो मैं दो घंटा, एक घंटा, एक घंटे में मैंने रियाज किया और दूसरे घंटे में मैंने गाना गाया, ऐसा भी हुआ है। वो शौक था, वो एक जज्बा था, जुनून था कि नहीं यार मेरे को कैसे भी एक, उसी वजह से मैं शायद दूसरे काम करता रहा, जो कि मुझे ये एनर्जी मिलती रही, जो बोलते हैं ना अपने को बैटरी चार्ज होते रही मेरी। तो मैं कहीं ना कहीं सारे कलाकारों से, रायपुर में बहुत पुराने लोगों से मिलता भी रहा हूँ, बीच में सब काफ़ी लोग मुझे जानते भी हैं, और जो मेरे से मिलता है वो यही बोलता है कि अरे यार इसको तुम प्रोफेशन के रूप में क्यों नहीं अपनाए। लेकिन ठीक है, संयोग से ऐसा होता गया, अब वो तो परमात्मा को जो मंजूर था वो हो गया।
जी, तो प्रोफेशनली तो नहीं पर एक शौकिया तौर पे आपने सारी चीज़ें कंटिन्यू रखी।
अब मैं कुछ प्रोफेशनली इसमें जुड़ा हूँ, क्योंकि एक को प्रोड्यूसर तो चाहता है कि पिक्चर चले भी और अर्निंग भी हो, और उसके द्वारा मेरा एक्टर भी बाहर आ रहा है। तो दूसरी पिक्चर है मेरी एजाज वारसी जी के साथ, हीरो हीरालाल, पीवीबी फिल्म्स है, उसमें भी मैं को प्रोड्यूसर हूँ, और तीन हीरो हैं उसमें, हीरो, हीरा और लाल।
अच्छा, इसलिए हीरो हीरा लाल।
मैं मैं लाल हूँ। अच्छा। उसमें मैंने गाना भी गाया है और काफ़ी कॉमेडी भी अच्छी है उसमें, और एक जैसे अक्षय कुमार और वो सुनील शेट्टी की पिक्चर आई थी, कॉमेडी भी थी उसमें, एक्शन भी था, इसमें सब है, मतलब दर्शकों को मज़ा आ जाएगा हीरो हीरा लाल देख के, गारंटी है ये मेरी। <laughs>
तो छत्तीसगढ़ी जैसे कि मूवीज़ हैं तो उसमें बेसिकली आपको छत्तीसगढ़ की संस्कृति दिखानी होती है, छत्तीसगढ़ की भाषा, तो उसमें आप कितने कंफर्टेबल हैं?
छत्तीसगढ़ी भाषा मैं बहुत अच्छे से बोल लेता हूँ। बेसिकली मैं जन्म से सिंधी हूँ, पर क्योंकि मैं छत्तीसगढ़ में ही पैदा हुआ हूँ। दूसरा मेरा काम था बिल्डिंग मटेरियल का, तो उसमें मेरे पास ट्रक थी, लेबर से दिन भर मेरे को बात करना होता था, तो छत्तीसगढ़ी मेरी, यानी कोई ये नहीं बोल सकता कि मैं सिंधी हूँ।
खास बात में हम रुक रहे हैं फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे।